नमस्कार, स्वागत है आपका LIVE KHABAR में। मैं हूं आपके साथ पूजा झा। चलिए एक नजर डालते हैं यूपी की कुछ बड़ी खबरों पर। फर्रुखाबाद जिले की तीन तहसीलों पर तैनात लेखपालों ने धरना प्रदर्शन किया। इस दौरान उन्होंने एसडीएम को आठ सूत्रीय मांगों का एक ज्ञापन भी सौंपा। बताया जा रहा है कि लेखपाल संघ के अध्यक्ष श्याम बाबू श्रीवास्तव की अध्यक्षता में ये सभी लेखपाल हड़ताल पर रहे। उनका कहना था कि उनके पद समान होने के बाद भी उन्हें पेंशन अलग-अलग तरह से दी जाती है और इसलिए उन्होंने समान पेंशन कराने की मांग को लेकर ये प्रदर्शन किया। वहीं इस बारे में एसडीएम अजीत सिंह ने बताया कि इन लेखपालों की परेशानी को नायब तहसीलदार और कानूनगो मिलकर खत्म करेंगे। झांसी में नगर निगम के सीजनल सफाई मजदूरों ने अर्धनग्न होकर प्रदर्शन किया। उनकी मांग है कि उन्हें लगातार काम दिया जाए। सीजनल मजदूरों का आरोप है कि नगर निगम के अधिकारी हर साल बारिश होने से पहले उन लोगों को भर्ती करके नालों की सफाई करवाते हैं और फिर दो महीने के बाद उन्हें हटा देते हैं। फिर पूरे साल वो लोग काम की तलाश में इधर-उधर भटकते रहते हैं। इस बार नगर निगम के अधिकारियों ने ये लालच देकर गंदे नालों की सफाई कराई कि पूरे साल काम दिया जाएगा। फतेहपुर जिले में पुलिस ने अवैध हथियार बनाने की एक फैक्ट्री का खुलासा किया, जहां से पुलिस ने एक युवक को अवैध हथियारों के साथ गिरफ्तार किया और जेल भेज दिया। मामला खखरेडू थाना क्षेत्र के पौली गांव का है, जहां पिछले कुछ साल से अवैध हथियार बनाने की शिकायतें आ रही थी। बताया जा रहा है कि पकड़े गए बदमाश अवैध असलाहा बनाकर कई जनपदों में सप्लाई किया करते थे। मुखबिर की सूचना पर पुलिस ने अवैध तरीके से बने दस असलाहों सहित असलाहा बनाने के उपकरण बरामद किए। वहीं एसपी ने बताया कि सभी थाना अध्यक्षों को निर्देशित किया गया था कि अवैध असलाहा फैक्ट्रियों को सर्च किया जाए और तुरंत एक्शन लिया जाए। लगातार 48 घंटे से हो रही बारिश ने अपना विकराल रूप लेना शुरू कर दिया है। वहीं राप्ती नदी महज खतरे के निशान से 20 सेंटीमीटर दूर है। जल स्तर तेजी से बढ़ने के कारण राप्ती नदी की चपेट में दर्जनों गांव प्रभावित हो रहे हैं। वहीं कई जगहों पर रोड कटने के कारण संपर्क मार्ग भी बाधित हो गया और सड़कों के बहने से लोगों को काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। नेपाल सरकार ने भी भारत सरकार को अलर्ट जारी कर चेतावनी दी है। वहीं जिलाधिकारी दीपक मीणा ने बताया कि वो बाढ़ से निपटने के लिए पूरी तरह तैयार हैं। बिजनौर में बाइक पर सवार तीन बदमाशों से पुलिस की मुठभेड़ हो गई, जिसमें दो बदमाश घायल हो गए, जबकि एक बदमाश फरार होने में कामयाब रहा। इस बीच एसओजी का एक जवान भी घायल हो गया। घटना के मुताबिक तीन बदमाश सड़क के किनारे लूट की वारदात को अंजाम देने के मकसद से खड़े थे। इसी दौरान पुलिस को मुखबिर से सूचना मिली, जिस पर पुलिस ने मौके पर पहुंचकर बदमाशों से मुठभेड़ की। फिलहाल पुलिस फरार बदमाश की तलाश में जुट गई है। खबरों में फिलहाल इतना ही। यूपी की बाकी तमाम खबरों से जुड़े रहने के लिए देखते रहिए LIVE Khabar.